जय श्री राधे कृष्णा साथियों, मैं भी कृष्णा Gyan Sahara चैनल में आपका स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप? आपके अच्छे स्वास्थ्य और सुखद जीवन की मंगल कामना करती हूँ। आपके अपने इष्ट देवों को कोटि कोटि नमन करते हुए, बड़ों को प्रणाम करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। साथियों, संपत्ति की समस्या, यानी कि आपकी जो संपत्ति है, यानी आपकी जो प्रॉपर्टी है, चाहे वो मकान है, चाहे वो दुकान है, प्लॉट है, कोई फैक्ट्री है, उसको खरीदना है या बेचना है। अगर आपके पास संपत्ति है जो आपने सेविंग के लिहाज से खरीदी थी और आज आप चाहते हैं कि वो समय पर बिके, आपको आवश्यकता है, लेकिन आपकी समय पर बिक नहीं पा रही है, और यदि कोई लोग खरीदना भी चाहते हैं तो आपको मुंह मांगी कीमत नहीं मिल पा रही है। ये आपका सपना है, एक सुंदर सा मेरा घर हो जाए, आपका सपना है कोई मेरी फैक्ट्री, कोई दफ्तर, कोई प्लॉट, कुछ ना कुछ हो जाए, तो वो खरीदने के लिए हम क्या करें। तो आज की इस वीडियो में बताना चाहूंगी इनसे संबंधित उपाय कि आपको प्रॉपर्टी खरीदनी है तो क्या उपाय करें और यदि बेचनी है तो क्या उपाय करें, जिससे आपका काम झटपट हो जाए, फटाफट हो जाए और आपके मन के मुताबिक हो जाए और आपको मुंह मांगी कीमत पर बेचने के लिए भी खरीदार मिल जाए, जिससे कि आप बेच सकें और जैसा आप चाहते हैं, जितना आपका बजट है उस बजट में आपको आपके मनचाहे मकान दुकान मिल जाए। तो चलिए झटपट वीडियो प्रारंभ करते हैं। इससे पहले चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और बेल आइकन का बटन जरूर दबाइएगा, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे सबसे पहले। साथियों, सबसे पहले बात करूंगी संपत्ति को बेचने की। यदि आपके पास कोई संपत्ति है, चाहे वो खाली प्लॉट है या तो आपका मकान है या दुकान है, फैक्ट्री, कारखाना, कुछ भी हो सकता है और आप उसे बेचना चाहते हैं, लेकिन समस्या यह आ रही है सामने कि वो बिक नहीं पा रहा है। यदि कोई ग्राहक आता भी है तो आपको मुंह मांगी रकम नहीं मिल पाती है। तो बहुत सारे हमारे jyotish में बहुत सारे ऐसे उपाय होते हैं, बहुत सारे पूजा पाठ के साथ भी कैसे उपाय होते हैं जिनको यदि हम कर लेते हैं तो उसके रास्ते में आ रही जो बाधाएं हैं वो दूर हो जाती हैं। यानी कि लेन देन संबंधी जो कार्य हम करना चाहते हैं उसके रास्ते में कहीं ना कहीं कोई रुकावट, कोई बाधा है, तो उसे हम दूर कर लेते हैं तो हमारा काम एकदम बन जाता है। एक बेचने के लिए सबसे पहले उपाय बताऊंगी। तो सबसे पहले एक अचूक उपाय तो ये भी है कि आप छियासी बादाम ले लीजिएगा। रविवार के दिन ही आप अपने घर में लाके रख लीजिए। सोमवार के दिन से आपको ये प्रारंभ करने है। सुबह नहा धो के स्वच्छ वस्त्र धारण करिए और दो बादाम लेकर जाइए भगवान शिव के मंदिर में। वहां पर आप शिवालय पर जाइए, दोनों बादाम चढ़ाइए, भगवान शंकर शंकर की पूजा आराधना कीजिए, चाहे ओम नमः शिवाय मंत्र की माला का जाप करिए। बादाम वहां रखने के बाद आप अपनी मनोकामना भगवान शिव शंकर के सामने रखिए। हे भोलेनाथ शंकर देव, देवों के देव महादेव, मेरी ये इच्छा को पूरा करो। अब मेरी प्रॉपर्टी जो है आपके हाथ में है और वो बिकने ही वाली है। अब मेरी प्रॉपर्टी बिकने ही वाली है, मेरी प्रॉपर्टी बिकने ही वाली है। इस तरह का प्रेजेंट टेंस में भावनाएं रखते हुए आप वहां से एक बादाम लेकर वापस अपने घर आ जाएंगे और आपने घर के मंदिर में एक पात्र में छियासी जो छियासी बादाम है वो रखे थे और दूसरी जगह में मंदिर में ही वो एक बादाम वापस ला के रखिएगा।
क्लियर है? रोज दिन सोमवार से प्रारंभ करके प्रतिदिन आपको ऐसे ही ये क्रिया दोहरानी है कि आपको दो बादाम रोज शिव जी के मंदिर में लेकर जाने हैं, एक बादाम वहां चढ़ाना है, एक बादाम वापस लाकर मंदिर में रख लेना है उस स्थान पर जहां पर आप रोज लाकर एक रख रहे हैं। एक जगह तो इकट्ठे रखे थे जिनमें से आप लेकर जाते हैं और एक वो स्थान है जहां पर लाकर आप एक वापस रखते हैं। और भगवान शिव से प्रार्थना करते करते दो दिन चार दिन बाद आप ये कहना शुरू कर दो कि अब मेरी प्रॉपर्टी बस बिक रही है, अब मेरी प्रॉपर्टी बिकने वाली है, ग्राहक आने वाले हैं, मन वांछित मुझे जो मैं चाहता हूँ कीमत मिलने वाली है। ऐसा कहते हुए इसको तिरतालीस दिन तक पूरा करना है। फोर्टी थ्री डेज में आपके वो एटी सिक्स जो बादाम थे, छियासी बादाम, वो तिरतालीस रह जाएंगे। तिरतालीस भगवान पर आप चढ़ा चुके हैं। उन तिरतालीस बादाम को ले जाकर बहते जल में प्रवाहित कर दीजिए कि मेरी प्रॉपर्टी बिक गई, बस अब मेरी प्रॉपर्टी बिक गई। और आप ये देखिएगा आपका काम कितनी आसानी से और कितनी सरलता से हो जाएगा। ये फोर्टी थ्री डेज का यानी तिरतालीस दिन का क्रम है, इसे करते रहिएगा। यदि बीच में प्रॉपर्टी, यदि क्या 99% बीच में ही आपकी प्रॉपर्टी का काम हो जाएगा तो भी आपको तिरतालीस दिन तक ये कार्य पूरा करना है। चाहे आपकी प्रॉपर्टी की डील हो जाए तब भी आप इसको बीच में नहीं छोड़ेंगे। एक और उपाय बताती हूँ कि यदि आपका कोई प्लॉट है खाली, यानी कि खाली जगह में प्लॉट है और आपको लगता है ये मेरा प्लॉट नहीं बिक रहा है, तो आप एक काम कर सकते हैं कि तीन तरह की जो है वो सुगंधित अगरबत्ती लीजिए। अगरबत्तियों में बहुत सारे फ्लेवर आते हैं, जैसे मैं बताऊं तो आप गुलाब ले सकते हैं, चंदन ले सकते हैं, लेवेंडर ले सकते हैं, कोई भी आप खुशबू ले लीजिए। तीन खुशबू आप लीजिए तो आपको हर खुशबू का एक एक पैकेट लेना है, चार पैकेट मतलब। तो आपको वो जो तीन अगरबत्ती है ना, तीन खुशबू, वो तीन तीन अगरबत्ती के चार वो बनाने हैं आपको, मतलब चार कोनों में लगानी है तीन अगरबत्ती। सपोज आपने गुलाब, चंदन, लेवेंडर लिया तो तीनों की एक एक लेकर तीन अगरबत्ती हो गई। ऐसी तीन अगरबत्ती, तीन अगरबत्ती, तीन तीन तीन, चारों कोनों पे आप जहाँ प्लॉट में जा रहे हैं वो तीन तीन अगरबत्ती चारों कोनों में प्लॉट के आप लगा दीजिए और उन्हें जला दीजिए। और वहां पर जो आपका खाली जगह में प्लॉट है वहां पर बीच का उसका एरिया आपको पता चल जाएगा। जब चार कोनों में आप तीन तीन अगरबत्तियां लगा देंगे तो बीच का जो खाली जगह है उसमें थोड़ी सी जगह खाली करके एक जटा वाला नारियल आप लेके जाइए अपने साथ, जो पानी वाला नारियल होता है, थोड़ी सी जगह खाली करके उसमें उसको जो चोटी वाला हिस्सा होता है उसके सहित रख दीजिए और ऊपर से उसे मिट्टी से ढक दीजिए और एक दीपक आप उसके ऊपर जलाकर और फिर मुड़कर नहीं देखेंगे, ना आप किसी से बात करेंगे, सीधे अपने घर आ जाइएगा। अगर आप ये काम करके आते हैं, मनी मन भगवान से प्रार्थना करते कि ये जो प्रॉपर्टी है इसके ऊपर जितनी भी नेगेटिविटी थी, जो भी कोई नकारात्मकता थी, जो भी कोई इसके ऊपर ग्रह थे, जो भी कोई इसके साथ परेशानी थी, वो सारी अब दूर हो गई हैं, आपकी कृपा से सारी दूर हो गई हैं। अब ये प्रॉपर्टी sale हो गई, अब ये प्रॉपर्टी मेरी ही नहीं रही, अब इसके दाम मुझे मिल गए। इस तरह से मन में भाव रखकर आप आ जाते हैं तो आप ये देखिएगा आपको पता भी नहीं चलेगा तुरंत आपके प्रॉपर्टी की डील कैसे हो गई।
इस तरह से आप इस कार्य को करिए। अब यदि आपको संपत्ति खरीदनी है, संपत्ति खरीदनी है और खरीदने की कहीं बात नहीं बन पा रही है, आपका बहुत मन है कि हमारे पास कोई मकान हो जाए, कोई प्लॉट हो जाए, कोई दुकान, फैक्ट्री, बहुत सारी चीजें हमारी होती हैं, तो आप एक बहुत छोटा सा उपाय बताती हूँ कि शनिवार के दिन सुरमा लीजिए। सुरमा आता है, आप किसी दुकान पे जाएंगे, काजल नहीं जो आंखों में लगाते वो नहीं, एक सुरमा आता है, वो पाउडर होता है, पैकेट में मिलता है का, कागज के। आप दुकान से लेंगे, पूजा की दुकान में भी अक्सर सुरमा मिलता ही मिलता है, तो आप वहां से सुरमा ले लीजिए एक पैकेट में और उसे लेकर शनिवार के दिन किसी भी ऐसी जगह चले जाइए जो खाली हो, चाहे वो मंदिर के पास की हो या कोई पेड़ वेड़ के आसपास की खाली जगह हो, वहां आप चले जाइए और वहां पर थोड़ी सी जगह बनाकर उस सुरमे की पुड़िया को वहां पर गाड़ दीजिए और अपने मन की विश वहां पर ये बोल दीजिए कि मेरे को मकान चाहिए था, अब मेरा मकान हो जाएगा, मेरा प्लॉट हो जाएगा, दुकान, फैक्ट्री, जो भी आपके मन में इच्छा है उसे पॉजिटिव होते हुए प्रेजेंट में रख दीजिए कि मेरा ये कार्य हो रहा है, अब मेरा ये कार्य हो रहा है, अब मेरा कार्य बस होने ही वाला है। ये सब कहते हुए आप वहां पर उसे दबा कर आ जाइए। शनिवार के दिन, किसी भी शनिवार के दिन कर सकते हैं, किसी भी समय आप इस कार्य को कर सकते हैं। फिर आप देखिएगा कि आपका जो सपना है कि कोई भी आपकी प्रॉपर्टी हो, वो कितनी जल्दी पूरा होगा और उसके पूरा होने के मार्ग प्रबल होते चले जाएंगे, यानी रास्ते बनते चले जाएंगे कि आप अपनी प्रॉपर्टी खरीद पाएंगे। एक और उपाय खरीदने के लिए ही बताती हूँ, जो भी आपको पसंद है, यानी जो भी आपका सपना है, चाहे मकान का, दुकान का, जो भी आपका सपना है, आप उसकी एक तस्वीर लीजिए सुंदर सी, जो आपके जहन में है। चाहे तो आप उसको नेट से भी निकाल सकते हैं, चाहे तो आप अपने आप ड्रॉ कर लीजिए, आपके मन में जो भी सपना है वो लीजिए। आपके घर का नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर, यानी कि उत्तर पश्चिमी जो किनारा है, जो होता है, दीवार दोनों मिलती है उत्तर पश्चिम में, नॉर्थ वेस्ट कॉर्नर में। तो आप ये देखिएगा कि आपने एक तस्वीर ले ली, जो भी आपको चीज चाहिए उसकी। नॉर्थ वेस्ट आपका कोना, वहां पर कोई बहुत फालतू की चीजें ना हो, वो खाली रहे तो ज्यादा अच्छा है, और उसमें कोई लाल हरे हरे रंग की चीजें ना हो, और कोई ऐसे नहीं कि वेस्ट मटेरियल वहां रखा है, वो चीजें जो आपकी यूज नहीं होती वो रखी हैं, उन सबको वहां से हटा के साफ कर लीजिएगा। फिर आपको एक प्लेन पेपर लेना है व्हाइट कलर का, उस पर सिल्वर कलर का पेन, सभी कलर के पेन आते हैं आजकल, उससे आप अपनी विश लिखिए। ये जो मकान जिसकी भी आपने फोटो लगाई है वो आप अपने शब्दों में लिखिएगा, ये मेरा मकान या फैक्ट्री या दुकान, ये मेरा हो गया, ये मैंने ले लिया, इसमें मैं बहुत खुशी से अपने परिवार के साथ रह रहा हूँ, ये मुझे मिल रहा है। ये मतलब प्रेजेंट में सब कुछ जो भी आपने सपने देखे हैं, अपने चाहे ऑफिस के लिए देखे हो या घर के लिए, वो सारी चीज उसके ऊपर लिख दीजिए शॉर्ट में। अब उसको क्या करना है कि उस नॉर्थ जो वेस्ट की दीवार है आपकी, उसमें आपको उस पेपर को चिपकाना है। अब क्या करना पड़ेगा कि जो पेपर है उसमें जो लिखा है, जब हम चिपकाएंगे तो वो दीवार के उधर चला जाएगा, यानी जो लिखा हुआ हिस्सा है ये दीवार पर ऐसे पेस्ट हो गया, और इसका जो बैक साइड है यानी प्लेन पेपर है, इधर फोटो लग गई, फोटो का जो मुंह है वो हमारे घर की तरफ हो गया।
ठीक है ना? फोटो का मुंह हमारी तरफ की तरफ हो गया और जो लिखा हुआ है उसका मुंह दीवार पर चिपक गया। इस तरह से आपने उसको पेस्ट कर दिया उस दीवार पर। प्रतिदिन जब आप उठें, सुबह शाम दोपहर, उसके पास से निकले, उसे देखें, ये मेरा घर है, ये मेरा सपना है, ईश्वर ने मुझे दिया है, मैं इसको ऐसे सजा रहा हूँ या सजा रही हूँ, या मैं इसके साथ ऐसा करूँगी, या हम इसमें प्यार से रह रहे हैं, ईश्वर तुम्हारे बहुत बहुत शुक्राने, ईश्वर तुम्हारी बहुत कृपा कि तुमने मुझे ये दिया। इस तरह से ईश्वर का धन्यवाद करते रहेंगे, निरंतर उसे देखते रहेंगे, उस कॉर्नर को देखते रहेंगे जहां आपके घर की फोटो लगी है। और बस उसके बाद आप देखिएगा, मतलब इन चीजों में चमत्कार होते हैं, इन उपायों में चमत्कार होते हैं, लेकिन कब? तब आपका उसमें विश्वास हो, तब आपकी उसमें श्रद्धा हो। ऐसे नहीं कि मैंने बता दिया और आपने सोचे उन्होंने बताया, देखते हैं कर लेते हैं, होगा तो होगा, नहीं होगा तो नहीं, इसमें नुकसान तो कुछ है ही नहीं। लेकिन नहीं होगा तो शब्द नहीं यूज करिए, नहीं शब्द को बिल्कुल अपने जीवन से आप निकालिए। नो, नो एंट्री, नो के लिए तो नो एंट्री कर दीजिए आप, बस यस, यस मैन बन के रहिए, ईश्वर पर भरोसा रखिए, श्रद्धा रखिए, विश्वास रखिए। देखिए जो मैंने आपको दोनों उपाय बेचने के और खरीदने के बताए हैं, दो बेचने के बताए हैं, दो खरीदने के बताए हैं, संपत्ति से संबंधित, इनसे बहुत लोगों को फायदा हुआ है, तभी आपको बताए गए हैं। तो इसलिए इनको करिएगा, जो भी आपको सुविधा हो, जैसे भी आपको सुविधा हो वैसे करिएगा। संपत्ति संबंधी आपकी समस्याएं धीरे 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 दूर होती चली जाएंगी और आपको खुद ही अच्छे परिणाम सामने देखने के लिए मिलने प्रारंभ हो जाएंगे। कीजिएगा पूरे श्रद्धा और विश्वास के साथ। तो इजाजत दीजिए, आज के लिए इतना ही। आशा करती हूँ वीडियो आपके लिए बहुत उपयोगी साबित होगी। मिलती हूँ एक और नए टॉपिक के साथ, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। कमेंट बॉक्स में जय माता दी, हर हर महादेव, जय बजरंगबली कुछ भी लिखिएगा, लेकिन लिखिएगा जरूर। ईश्वर आपकी मदद करे।